Friend welcome back to 360 Gyan. दोस्तों आपको आज की इस वीडियो में जानकारी दूंगा एमपी बोर्ड के कक्षा 10वीं और 12वीं क्लास के प्रैक्टिकल एग्जाम डेट के बारे में कि आपके फाइनली प्रैक्टिकल एग्जाम कब से शुरू होने वाले हैं। इसी को लेकर दोस्तों एक छोटा सा अपडेट इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि आपके एमपी बोर्ड के 10वीं और 12वीं क्लास के एग्जाम्स का टाइम टेबल डिक्लेयर कर दिया गया है। आपके 10वीं के एग्जाम 30 अप्रैल से शुरू होने वाले हैं। तो भाई 12वीं क्लास की बात करूँ तो 12वीं क्लास के एग्जाम आपके 1 मई से शुरू हो जाएंगे, पर अभी तक यहाँ पर प्रैक्टिकल की एग्जाम डेट डिक्लेयर नहीं की गई है। तो इसी को दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आपके प्रैक्टिकल एग्जाम कब से शुरू होने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको मैं एक अपडेट बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं भास्कर, दैनिक भास्कर का अपडेट है, कल का अपडेट है, जिसमें कहा गया है कि बोर्ड परीक्षा की तिथि तय पर बड़ा सवाल कब होंगे प्रैक्टिकल, प्रभारी बोले मासिम से नहीं आएंगे तारीख। मैं अब आपको इसका जो मेन पोर्शन है प्रैक्टिकल वाला, इसको शॉर्ट में बता देता हूँ। तो यहाँ पर कहा गया है कि हर साल फरवरी में हो जाते थे प्रैक्टिकल, बोर्ड परीक्षाओं की तारीख घोषित होने के साथ ही हर साल प्रैक्टिकल की तारीख भी फरवरी महीने में तय हो जाती थी। विद्यार्थी एक महीने प्रैक्टिकल देकर वार्षिक परीक्षा की तैयारी शुरू कर देते थे, लेकिन इस साल बोर्ड ने ना तो प्रैक्टिकल की तारीख घोषित की है, ना ही परीक्षा केंद्र निर्धारित किए हैं और ना ही प्रश्न पत्रों के वितरण की कोई व्यवस्था की गई है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए क्लियर कहा गया है कि आपके जो प्रैक्टिकल एग्जाम्स होते थे पिछले साल, मतलब 2020 में आपके जो प्रैक्टिकल एग्जाम्स थे उन तो उनको यहाँ पर फरवरी महीने में ले लिया गया था। और क्योंकि आपकी जो पिछले साल एग्जाम हुए थे दोस्तों 10वीं और 12वीं के आपका जो तय समय होता है यानी मार्च में ही एग्जाम्स को कंडक्ट करवा लिया गया था। पर इस साल दोस्तों कोरोना वायरस के चलते लॉकडाउन की वजह से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर एजुकेशन में बदलाव हुआ है और आपके जो बोर्ड एग्जाम्स है वह भी काफ़ी ज़्यादा लेट हुए हैं। इसलिए दोस्तों अभी तक प्रैक्टिकल की एग्जाम डेट डिक्लेयर नहीं की जा चुकी है, क्योंकि यहाँ पर आपकी जो बोर्ड एग्जाम्स होने वाले हैं आप सभी को पता है कि 30 अप्रैल से शुरू होंगे 10वीं और 12वीं दोनों क्लासेस के। तो अब बात करते हैं कि आपके फाइनली तो प्रैक्टिकल एग्जाम कब से शुरू होंगे। तो आप सभी को पता है कि दोस्तों आपका जब हाफ ईयरली एग्जाम्स आया था, उसका टाइम टेबल आया था, उसका जो नोटिस था, उसमें यहाँ पर क्लियर किया गया था कि आपकी की जो प्री बोर्ड परीक्षाएँ हैं वह फाइनली आपकी तीस बीस मार्च से शुरू होने के चांसेस है। तो दोस्तों आप मान के चलिए कि आपकी प्री बोर्ड परीक्षा अगर आपकी मार्च में होती है तो उसी के बाद आपके प्रैक्टिकल एग्जाम को कंडक्ट करवाना पॉसिबल होगा। मतलब आप मान के चलिए आपकी जो प्रैक्टिकल एग्जाम की डेट रहेगी दोस्तों वह आपकी अप्रैल के फर्स्ट वीक से लेके आप मान के चलिए कि 15 से लेके 20 अप्रैल के बीच में आपके फाइनली प्रैक्टिकल एग्जाम को कंडक्ट करवा लिया जाएगा अगर आपकी प्री बोर्ड परीक्षाएं मार्च में यहाँ पर कंप्लीट हो जाती हैं। दोस्तों अगर आपको कोई प्रश्न नहीं आ रहा है तो बस आपको उस प्रश्न का फोटो क्लिक करना है और प्रश्न को क्रॉप करना है। उसके बाद आपको फाइनली 5 सेकंड के अंदर video solution मिल जाएगा। फिर चाहे प्रश्न दोस्तों आपका होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, Rajasthan बोर्ड हो, MP बोर्ड हो या फिर अन्य किसी बोर्ड का हो। फिर चाहे प्रश्न आपका IIT-JEE Mains Advanced NEET या फिर सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास का हो, इसके बावजूद आपको केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, मैथ का हो तो आप अपने प्रश्न का सॉल्यूशन भी डाउट नेट के ऊपर से कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों डाउट नेट पर क्लास नाइन टू ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए लाइव क्लास चल रही है Hindi Medium, English Medium के लिए, जिससे आप अपना पूरा सिलेबस पढ़ सकते हैं। दोस्तों 3 करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट डाउट नेट पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप आज ही डाउट नेट एप्लीकेशन को डाउनलोड करें।
तो अब मैं आपको दोस्तों एक छोटा सा अपडेट और बता देता हूँ। देखिए अभी क्या हुआ है कि बोर्ड की ओर से दोस्तों आपका जो ओल्ड एग्जाम पैटर्न था उसको फिर से लागू कर दिया गया है, मतलब आपके न्यू एग्जाम पैटर्न को कैंसिल कर दिया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए बोर्ड की ओर से फिर से नए प्रश्न पत्र यहाँ पर बनाए जा रहे हैं और जो ओल्ड एग्जाम पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर आपका ब्लू प्रिंट जारी किया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पर चांसेस लग रहा है कि आपकी जो प्री बोर्ड परीक्षा है इनकी तारीखों को आगे बढ़ाया जा सकता है। और दोस्तों देखिए आपके अगर प्री बोर्ड परीक्षाओं की तारीखों को आगे बढ़ाया जाएगा तो आपके प्रैक्टिकल की एग्जाम्स की तारीख भी आगे बढ़ेंगी और उसी के साथ दोस्तों आपकी जो बोर्ड परीक्षाओं की तारीखें हो सकता है कि उनको भी आगे बढ़ा दिया जाए। तो अभी दोस्तों इस बारे में कुछ कंफर्म नहीं है, पर पिछले कुछ अपडेट में मैंने बताया था कि आपके जो 10वीं और 12वीं क्लास का टाइम टेबल है वह बदल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अगर बात करें तो स्टूडेंट की तैयारी की, तो यहाँ पर दोस्तों मैक्सिमम चांस है कि अभी आपका जो बोर्ड परीक्षा का टाइम टेबल है वह बदलने के चांसेस रहने वाले हैं, क्योंकि अभी आपका ना तो ब्लू प्रिंट जारी किया गया है ना ही अभी प्रश्न बैंक वगैरह कुछ जारी किया गया है। स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा परेशान है। अगर दोस्तों सारा कुछ यहाँ पर तय समय पर और बिना किसी प्रॉब्लम के लेना है तो बोर्ड एग्जाम्स की तारीख को आगे बढ़ाना ही एक सही यहाँ पर ऑप्शन होगा बोर्ड के पास। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको मैं अगेन क्लियर कर देता हूँ, अभी कुछ कंफर्म नहीं आया है कि आपका टाइम टेबल चेंज होगा या नहीं होगा। तो आप अभी अपनी ओनली स्टडी पे ध्यान दीजिए, आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करते रहिए। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कोई भी सवाल आता है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतनी ही कुछ जानकारी थी। आई होप आपको मेरी यह जानकारी पसंद आई है। जानकारी पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।